हाई गाईज गुडिवनिंग वेलकम और माई यूट्यूब चैनल ड्रीम क्लासे तो अगर आप एक क्लास 12 के स्टुडेंट है और इस वार इंटर्मीडियेट की परिक्षा देने वाले हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट होने का में रीजन यह है कि आज की इस वीडियो में हम क्लास 12 के लेसन 4 के इंपोर्टेंट अब्जेक्टिव कोशन का हम सॉल्योशन देने वाले हैं अगर इन सभी आप्यक्टिव को अपनी कापी में नोट करोगे और अगर अच्छा लगे तो नीचे लिखे लाइक बटन को क्लिक करके लाइक कर दीजिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारा हैं नोटिफिकेशन का वेल दबा दीजी ताकि हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फोन पे जाता रहे तो चलिए हम लोगों स्टार्ट करते हैं और इसमें लगभग हम 40 से 45 कोश्चन का डिस्कस करेंगे क्लास 12 क्यमेस्ट्री लेशन 4 ठीक हैं तो दीखिए यहां पहला कोश्चन है कि पर्थम कोटी के अविकिरिया के लिए बेग इस्थिरांग की काई होती है समय काई इन्वर्स यानि T इन्वर्स इसको हम बोल सकते हैं और यहां रसाइनी का विकिरिया HG H2G HG plus I2G 2HIG का साम में इस्थिरांग KP दिरभार करता है यह किस पर डिबेंट करेगा ताप करम पर किसी रसाइनी का विकिरिया में धाल का मान खीचा जाता है log K plus I1Y T के मद्ध यानि इन दोनों के बीच में किसी रसाइनी का विकिरिया के धाल का मान कीचा जाता है इन दोनों के मद्ध में और अगला कोशन है पांच नमर कोशन है किसी रसाइनी का विकिरिया का विकिरिया का विक प्रभावित होता है तो ताप से होगा किसी रसाइनी का विकिरिया का विक प्रभावित होता है तो ताप से होगा किसी पर्थम कोटी की विकिरिया का विक इस्तिरांग निर्भर नहीं करता है अविकार को की सांदरता पर किसी पर्थम कोटी की अविकिरिया का बेग जो इस्तिरांग है वो डिपेंड नहीं करता है विकारिकों के सांदरता पर अविकिरिया की संक्रियन उर्जार निर्धारित की जाती है दो विभिन तापो पर बेग इस्तिरांग की गरना करके ठीक है और यहाँ अविकिरिया H plus plus OH minus is equal to H2O है वो किस टाइब की अविकिरिया है तिब्र अविकिरिया है ठीक है और यह 8 नमबर कोशन है कि अविकिरिया के पस्चात उत्प्रेरक की मात्रा जो है वो आपरिवर्तित रहती जब कोई भी अविकिरिया होती है तो उसके पस्चात उत्प्रेरक की जो मात्रा होती है वो आपरिवर्तित रहती है ठीक है यानि उसमें कोई बदलाव नहीं होता है किसी सुनने कोटी के अविकिरिया की दर क्या होती है वो हमेशा निश्चित होती है और अभी चलिए हम लोग चलेंगे दस नमबर कोश्चन पे और ये दस नमबर कोश्चन है एक रेडियो एक्टिव पदार्थ का बिगटन इस्तिरांग 0.58 आवर इनवर्स है तो इसका अर्ध आयू है 5.2 अर्ध आयू काल 5.2 HR एक रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयू 40 दिन है तो और सत आयू 57.6 दिन ये सब जो है न अविदम हलाइटेड कोश्चन है याद जरूर रखिएगा किसी रासाइनी का भी किरिया में बेग निर्धारक पद होता है वो क्या होता है वो मंद होता है और 13 नमर कोश्चन है यदि बेग नियतांग की एकाई MS इनवर्स हो तो अविकिरिया की कोटी वो होती है सुन्य होती है और 14 नमर कोश्चन है कि उदासिनी करन की किरिया को पुर्ण होने में समय लगता है 10 पर पावर माइनस 10 सकेंड ठीक है आगे आपको बहुत काम देगा 16 नमर कोश्चन है कि उत्प्रेरक की उपस्तिती के कारण उर्जा अवरोध की उर्जा का मान क्या होता है फिर से पढ़ते हैं ये घटता है कैसे उत्प्रेरक की उपस्तिती के कारण उर्जा अब रोध की उर्जा कामान घटता है 17 नमबर कोश्चन है कि अभिकिरिया जिसका बेग नियतांग 2.0 इंटू 10 to the power minus 3 second inverse है इस अभिकिरिया की कोटी 1 होती है ठीक है और ये 18 नमबर कोश्चन है पर्थम कोटी के अभिकिरिया में की इकाई होती है second inverse यानि इसको आप लोग T inverse भी बोल सकते है ठीक है तो ये 18 कोश्चन हो गए लगबग 45 कोश्चन को हम इस वीडियो में डील करेंगे जो आपको लेशन 4 से पूछा जाएगा और ये देखिए 19 नमबर कोश्चन जो आपका है ये बहुत अच्छा कोश्चन है हम आपको दिखाते है ये है कि पर्थम कोटी के अविकिरिया के लिए T वटे 1 Y 2 का मान होता है 0.693 Y K और 20 नमबर कोश्चन है किसी अविकिरिया में 2 ग्राम पदार 24 गंटे में 0.5 ग्राम रह जाता है उस पदार्थ की अर्दायू होगी 12 गंटे ठीक है 12 hours और ये कोश्चन है यदि 31 Y 32 भाग पदार्थ का 200 दिनों में 6 करता है तो 31 बटे 32 भाग पदार्थ का 200 दिनों में 6 करता है तो इसकी अर्दायू 40 दिन होती है और 21 हो गया किसी रसाइनिक क्रिया की दर ताप बढ़ने के साथ क्या होती है वो बढ़ जाती है किसी रसाइनिक क्रिया की दर ताप बढ़ने से बढ़ जाती है तो ये सभी कोशन काफी important है जरूर copy में note करिएगा अगर आपको अच्छा लगा तो नीचे लिखे comment box में हमें comment जरूर कीजिएगा आपके हरे comment का wait रहेगा और उमीद है कि आप जितना भी comment करिएगा हम सभी comment का जो है वो आपको reply जरूर करेंगे और यहां question है किसी अविकिरिया में भाग लेने वाले अनुओ पर्मानुओ अत्वा मूलकों की संख्या कहलाती है अनु संख्या ठीक है यह आपके क्या कहलाएगा अनु संख्या पचीस नमबर question है कि दूसरे करम की अविकिरिया में के की इकाई होती सेकेंड इनवर्स मौल इनवर्स लीटर अथिल एसिटेट का जल अपगटन उदारन है अथिल एसिटेट का जल अपगटन उदारन है पर्थम कोटी की अविकिरिया का और यह last question है अभी और इसमें चलेंगे अभी 45 question डिल करेंगे H2 तथा CL2 के संयोग से HCL का बनना किस कोटी की रसाइनी का विकिरिया यह है आपका सुनने कोटी की रसाइनी का विकिरिया तो 27 question डिल हो गए अब हम लोग 28 पे चलती है यह देखिए 28 नमर question है कि 2H2 प्लस O2 इस इक्वाल टू 2H2 के किरिया में समय लगता है 10 पर power minus 10 second इसको अपनी copy में जुरूर highlighted कर दियेगा कि 2H2 प्लस O2 इस इक्वाल टू 2H2 की किरिया में समय लगता है 10 to the power minus 10 second अभी किरिया का बेक किस पर निर्भर करता है तो यह तो आपको normal question है यह आपको पूछ भी सकता है ने भी पूछ सकता है क्योंकि हलका question है यह ताप पर depend करता है यदि समी करन बेक यह देखिए अगर step का comparison आजाए यदि समी करन बेक K into A B square में A का सांदरन इस्तिर रखकर B का सांदरन तिगुना कर दिया जाए तो बेक क्या होता है? 9 गुना जब इसका ये तिगना होगा ना सिंपल सी बात है यहाँ पर A को स्थी रखकर B का मान यहाँ पर 3 रखेंगे तो 3 का square यह क्या हो जाएगा? 9 गुना हो जाएगा तो सांदरन क्या हो जाएगा? 9 गुना हो जाएगा परतां कोटी के अविकिरिया के बेक इस्तिरान की काई वो तो पीछे भी बता दिये थे बाइचांस फिर से आगया T inverse या समय का inverse अविकिरिया 2A पलस 3B इस इकल टू C पलस 2D के लिए अनुकता होगी वो होती है 5 होती है ठीक है? Just wait और ये 34, 33 कोशन हो गए A is equal to E के लिए पाया गया है कि अविकिरिया के दर्दूगनी हो जाती तब A का संद्रन 4 गुना कर दिया जाता है इस अविकिरिया में A की कोटी क्या होती है? 2 होती है 34 नमर कोशन है कि A का अविकिरिया का बेक समीकरन है एक अविकिरिया का बेक समीकरन है बेक है K into A का स्कॉयर into B A स्कॉयर इस अविकिरिया की कोटी क्या है? 3 होगी और ये 35 नमर कोशन है कोई अविकिरिया 31 मिनट में 75 प्रतिसत पूरी हो जाती तो इसके 50 प्रतिसत पूरे होने में समय लगेगा 16 मिनट अगर कोई अविकिरिया 31 मिनट में 75 प्रतिसत पूरी हो जाती तो इसके 50 प्रतिसत पूरा होने में समय लगेगा 16 मिनट ये आपको नुमरिकल्स में कोशन आएंगे इस टैप के कोशन इसको आप बीग कर लिजेगा इंपोर्टन है 35 हो गयते हैं 36 पे आएंगे देखिए अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक जरूर कीजेगा लाइक करने से क्या होता है हमारे टीम का मनोगल बढ़ता है और जितना जादा आप हमारे वीडियो को लाइक करोगे शेयर करोगे उतनी जल्दी जल्दी हम आपके लिए वीडियोस प्रवाइड करेंगे जल में H2G प्लस CL 2G इस इकल टो 2HCL अविकिरिया की कोटी 0 आरहेनियस का समीकरन ये देखिए ये जो कोश्चन है ना बहुत इंपोटन्ट है आरहेनियस के समीकरन का इसको आप अपनी कॉपी में 110% नोट करिएगा कि आरहेनियस का समीकरन क्या है ठीक है ये कोश्चन आपको एक्जाम में बिल्कुल पूछने की संभावना बनी हुगी है तो यहां 37 हो गया 38 में आते है K into A square into B हो तो अभिकिरिया की कोटी क्या होगी ये आपका 3 होगा और ये जो कोश्चन है ना ये important नहीं है बस आरदायो पूछेगा 33Y 34 बाग का एक पदार 30 गंटे में 6 करता है तो पदार क्या पहुँचाबार ये important नहीं है और ये दो समीकरन है CS3COOC2H5 plus H2O is equal to CS3COOH plus C2H5OH की अविकिरिया की अनुसंख्या क्या है ये 2 है इसकी अनुसंख्या अगर ये question रहा तो इसका एक हो जाएगा और ये किस type की अविकिरिया है तो निकोटी की अविकिरिया है ठीक है तो ये सब आप इंपोर्टेंट है आपका ये जो है ये अगर equation रहा 2N2O plus 2N2 plus O2 बेग के N2O इस अविकिरिया की कोटी का मान एक होता है ठीक है एक सेकेंट सोरी सोरी इसका मान क्या होगा 43 question हो गए थोड़ा speedless question को deal करें क्योंकि ये जल्दी जल्दी deal करेंगे तो आपको profit होगा ये वीडियो काफी लंबा चला जाता है इसकारण से थोड़ा जल्द में H2G, CL2G, सूरिप के प्रकास की उपस्तिती में अविकिरिया की कोटी हो तो अविकिरिया की कोटी 0 होगी किसी अविकिरिया का बेग निम्न प्रकार से ब्यक्त होता है बेग के A2B इस प्रकार हो तो कोटी होगी तो ये 45 कोश्चन हम डीर कर चुके है लेशन 4 में केमेस्ट्री क्लास 12 लेशन 4 और इसी तरह आपको चैप्टर वाइस शॉल्यूशन ड्रीम क्लास के थूर मिलते जाएगा आप बस आपके एक्जाम आने से पहले आपके सभी टॉपिक्स by टॉपिक्स क्लियर कर दिये जाएगे तो थैंक्यू फॉर बाचिक इस वीडियो और आप अपने दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में बता सकते हो और जो बच्चे competitive exam bank SSC railway के त्यारी करना चाते हैं वो dream classes coaching center पर जाएगे अपने youtube में सर्च करें dream classes coaching center और आराम से वहाँ पर वीडियो प्रवाइड हो जाएगा उनके लिए तो थैंक्यू फॉर बाचिक इस वीडियो